dera sacha sauda के प्रमुख असली है या नकली? पंजाब एवं हरियाणा High Court ने याचिका की खारिज, याचिकाकर्ताओं को लगाई जमकर फटकार। High Court ने कहा यह कोई फिल्म नहीं चल रही है, High Court ऐसे मामलों की सुनवाई के लिए नहीं है। लगता है आपने कोई फिक्शनल मूवी देख ली है। पैरोल पर आया Gurmeet Ram Rahim कैसे हो गया गायब? High Court ने कहा पिटीशन दाखिल करते समय लगाया करो दिमाग। dera sacha sauda के प्रवक्ता बोले वह डेरा फॉलोवर नहीं शरारती तत्व है। जेल मंत्री रणजीत चौटाला ने भी किया था खंडन।
बेकार की बातें हैं, कोर्ट से सजा याफ्ता है और गवर्नमेंट में मैं एक जिम्मेदार आदमी हूँ, कह रहा हूँ बेकार की बातें हैं। बाबा जो राम रहीम है जिन्हें सजा मिली है, जो डेरे के प्रमुख थे वही है, वही है, कोई गलत बात है ये जो बार कह रहे हैं इसमें कोई दम नहीं है।
किसी एक व्यक्ति के कहने से कि गुरुजी असली हैं या नकली हैं या उन पे सवाल उठाना इस असली नकली का, तो ये बिल्कुल ही गलत बात है और बेबुनियाद है। ये बातें सच नहीं हो जाती है क्योंकि जो रूमर्स होते हैं वो रूमर्स ही होते हैं। ये सिर्फ संगत को, लोगों को गुमराह करने के लिए ये ऐसी स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं, इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। तो ये बिल्कुल ही बेबुनियाद और फुलिश स्टेटमेंट्स हैं जो।
दोस्तों अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो यहाँ क्लिक करके फॉलो करें और साथ में इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें। अगर दोस्तों आप यह हमारी वीडियो यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो कृपया करके इस लाल बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथ में इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sach Ki Awaz में। मैं आपका दोस्त Mandeep Singh Insan Gajuwala। आपको बता दें दोस्तों, जब से डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख संत Gurmeet Ram Rahim सिंह जी इंसा रोहतक की सुनारिया जेल से यूपी के बागपत में जो आश्रम बना है बरनावा आश्रम, वहां पर पहुंचे हैं, तब से डेरा सच्चा सौदा के अनुयायियों की खुशी का कोई ठिकाना नहीं है। और डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख संत Gurmeet Ram Rahim सिंह जी इंसा के दर्शन करके dera sacha sauda के करोड़ों लोग अब खुशियां मना रहे हैं। तो वहीं आपको बता दें कि अब फिर एक नया विवाद शुरू हो गया है। कुछ तथाकथित dera sacha sauda के अनुयायी कहे जाने वाले लोगों ने पंजाब एवं हरियाणा High Court में एक पिटीशन दायर की है, जिसमें कहा गया कि जो dera sacha sauda का प्रमुख संत Gurmeet Ram Rahim सिंह जी इंसा है, जो यूपी के बागपत जिले के बरनावा आश्रम में है, वह नकली है। हालांकि आपको हंसी भी आ सकती है इनकी मूर्खता पर, हालांकि हो सकता है कि आप मजाक भी उड़ाएं, लेकिन यह पिटीशन दायर की गई है और कहा गया कि dera sacha sauda का प्रमुख जो असली था संत Gurmeet Ram Rahim सिंह जी इंसा, उसको किडनैप कर लिया गया है। ऐसी ऐसी बातें आ रही है खबरों में। आपको बता दें कि जिन लोगों ने यह पिटीशन दायर की है, हो सकता आगे चलकर उनकी मुश्किलें बढ़ जाएं। मुश्किलें क्यों बढ़ जाएं यह भी आपको बताते हैं। कुछ तथाकथित dera sacha sauda के अनुयायी बने हुए लोगों ने इन dera sacha sauda के तथाकथित ही अनुयायियों को गुमराह करके यह पिटीशन दायर करवाई है। हालांकि अब हो सकता है जिन लोगों ने यह पिटीशन दायर की है उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज हो सकता है, या हो सकता है कि हरियाणा सरकार उनके खिलाफ कोई एक्शन ले, या हो सकता है कि High Court ही उन पर कोई एक्शन ले ले, क्योंकि जिस तरह से dera sacha sauda की तरफ से साफ कर दिया गया कि पूज्य गुरुजी यूपी के बागपत जिला के बरनावा आश्रम में ही हैं और जो यह पिटीशन दायर की गई है यह कुछ तथाकथित लोगों द्वारा की गई है, वह dera sacha sauda के अनुयायी नहीं हो सकते। हालांकि आपको बता दें कि जिन लोगों ने पिटीशन दायर की है उनके पीछे किसका हाथ है यह जांच करने का विषय है और dera sacha sauda के अनुयायियों की भी यही मांग है कि जल्दी से जल्दी उन लोगों को पकड़ा जाए जो उनसे यह करवा रहे हैं। और dera sacha sauda के प्रवक्ताओं के द्वारा कहा गया कि यह सिर्फ अफवाह है और कुछ लोग dera sacha sauda की साध संगत को गुमराह करने में बार-बार नाकामयाब हो रहे हैं। वह यह कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से dera sacha sauda की संगत को गुमराह किया जाए और इसी तरह अनाब शनाब आरोप लगाते रहते हैं। वहीं आपको बता दें कि इससे संबंधित जब हरियाणा के जेल मंत्री रणजीत सिंह चौटाला से मीडिया ने सवाल किए तो उन्होंने साफ-साफ कहा कि यह केवल अफवाह है। dera sacha sauda के प्रमुख यूपी के बागपत जिले के आश्रम बरनावा में है। आपको बता दें कि रणजीत सिंह चौटाला ने यह साफ कर दिया कि जब High Court सरकार को इस बारे में तलब करेगी तो हरियाणा सरकार अपना जवाब दे देगी। आपको बता दें कि रणजीत सिंह चौटाला ने यह भी कहा कि High Court में याचिका दायर करने का सबका अधिकार है, कोई कुछ भी कर सकता है, लेकिन यह केवल एक अफवाह ही है, इससे ऊपर कुछ नहीं है। वहीं पर dera sacha sauda के प्रवक्ता संदीप कौर इंसा ने क्या कहा वो भी आपको बता देते हैं। संदीप कौर इंसा ने कहा कि पूज्य गुरु संत डॉक्टर Gurmeet Ram Rahim सिंह जी इंसा को लेकर शरारती तत्वों द्वारा फैलाई जा रही अफवाहें अत्यंत निंदनीय हैं। डेरा प्रवक्ता ने कहा कि कुछ लोगों का कहना है कि पूज्य गुरुजी वास्तविक नहीं है, बिल्कुल निराधार और बेबुनियाद है यह आरोप। उन्होंने कहा कि ये अफवाहें हमेशा ही अफवाहें ही रहती हैं। प्रवक्ता ने कहा कि ये सब साध संगत और आम लोगों को गुमराह करने के लिए किया जा रहा है, इसी मंशा से ऐसी स्टेटमेंट दी जा रही है। उन्होंने आगे कहा कि अफवाहें फैलाने वाले dera sacha sauda विरोधी मानसिकता के लोग न सिर्फ गलत जानकारी दे रहे हैं बल्कि कानून व्यवस्था और न्यायिक प्रक्रिया को भी गलत ठहराने का प्रयास कर रहे हैं, जिन्होंने पैरोल दी है। डेरा प्रवक्ता ने कहा कि समाज विरोधी लोगों द्वारा कही जाने वाली बातें पूर्णतः बेबुनियाद और मूर्खतापूर्ण स्टेटमेंट है।
जो पास ऑन हो रही है। उन्होंने कहा कि डेरा सच्चा सौदा की साध संगत का पूज्य गुरुजी पर दृढ़ विश्वास है और ओछी मानसिकता के लोगों की दाल नहीं गलने वाली। तो आपने देखा किस तरह से डेरा सच्चा सौदा के प्रवक्ताओं द्वारा भी इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया। तो वहीं पर सरकार में मंत्री, हरियाणा के जेल मंत्री रणजीत सिंह चौटाला ने भी साफ कहा कि सरकार ने अगर पैरोल दी है तो आप खुद समझ सकते हैं, यह हमारी जिम्मेदारी है।
बेकार की बातें हैं, कोर्ट से सजा याफ्ता है और गवर्नमेंट में मैं एक जिम्मेदार आदमी हूँ, कह रहा हूँ बेकार की बातें। बाबा जो राम रहीम है, जिन्हें सजा मिली है, जो डेरे के प्रमुख थे, वही है, वही है, कोई गलत बात है। ये जो बार कह रहे हैं इसमें कोई दम नहीं है।
जांच की मांग की है, अब डेरा समर्थकों ने High Court में फाइल मूव की है।
देखिए, उनका अपना अधिकार है, वो कहीं भी फाइल मूव करें, कोई किसी को रोक नहीं सकता। डेमोक्रेसी है, कोर्ट सबके लिए एक से है, वो हमारा विषय नहीं है। हमें तो जब कोई तलब करेगा तो हमारी गवर्नमेंट उसका रिप्लाई करेगी।
तो आपको बता दें कि जिन लोगों ने अब यह याचिका दायर की है, क्या उन पर High Court एक्शन लेता है या फिर हरियाणा सरकार उन पर कोई एक्शन लेती है, क्योंकि वो लोग अकेले डेरा सच्चा सौदा के अनुयायियों को गुमराह नहीं कर रहे, बल्कि वह पुलिस पर भी सवालिया निशान उठा रहे हैं और सरकार पर भी सवालिया निशान उठा रहे हैं और जो न्याय प्रक्रिया है उस पर भी सवाल उठा रहे हैं, जिस कारण हो सकता है कि जिन लोगों के बहकावे में आकर या जिनके कहने पर उन्होंने यह याचिका तो दायर कर दी है, लेकिन अब उनकी भी मुश्किलें बढ़ सकती है। दोस्तों, इस पर आप क्या कहते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।
दोस्तों, अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो यहाँ क्लिक करके फॉलो करें और साथ में इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें। अगर दोस्तों आप यह हमारी वीडियो यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो कृपया करके इस लाल बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथ में इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें।